नमस्ते दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल सत्य सनातन में। आज मैं कुछ अफवाहों के ऊपर बात करने वाला हूँ, लेकिन उससे पहले मैं श्रद्धांजलि अर्पित करना चाहता हूँ पूरे सत्य सनातन परिवार की ओर से उन सभी अमर बलिदानियों के प्रति जिन्होंने कश्मीर में भारत माता की सेवा करते हुए अपने प्राणों की आहुति दी। एक जैश ए मोहम्मद यानी कि मोहम्मद की सेना नाम के एक आतंकवादी संगठन के एक बम धमाके में, उस बम धमाके में आदिल अहमद डार नाम के एक आतंकवादी ने इस पूरी घटना को अंजाम दिया। उसके बहुत सारे सहयोगी भी थे। इन सब लोगों ने मिलकर के भारत को दहलाने का वो जो काम किया था, उसके बाद में आपने एक चीज़ को पॉइंट किया होगा कि भारत में मुसलमानों ने अचानक से भारतीय हिंदुओं को काउ यूरिन ड्रिंकर कहना शुरू कर दिया था और ये वही आदिल अहमद डार है जिसने पहली बार पाकिस्तानी मंत्री और वहाँ की जनता की तर्ज पर भारतीयों को काउ यूरिन ड्रिंकर कहना शुरू किया था। यानी कि पाकिस्तान के मंत्रियों, वहाँ की जनता की भाषा आदिल अहमद डार ने बोली और उन्हीं आतंकवादियों की भाषा आज बहुतायत मुसलमान हिंदुओं के प्रति इसी वाक्य का प्रयोग करते हैं। तो हमें यह भी समझना चाहिए कि इस भारतवर्ष में अभी भी कोई एक आदिल अहमद डार नहीं था जो मर गया हो। अभी भी लाखों करोड़ों ऐसे आदिल अहमद डार हैं जो आसपास आप लोगों के ही रहते हैं, स्लीपिंग मोड में हैं। जब मर्जी उनके वो जो शांत ज्वालामुखी है वो फट जाएगी, विस्फोट कर जाएगी और भारत में कहीं ना कहीं एक बार फिर से हजारों पुलवामा करने के लिए तैयारी में वो जो लगे हुए हैं, एक बार फिर से उस घटना को अंजाम देने के लिए वो तैयार हैं। कुछ अफवाहों के ऊपर भी बात करूंगा कि आज ही के दिन ये भी कहते हैं कि 14 फरवरी को ही भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव जी को फांसी दी गई थी, लेकिन जब उसका आंसर मिल जाता है कि वो तो 23 मार्च को दी गई थी, तो कुछ लोग कहते हैं कि 14 फरवरी के दिन उनको सज़ा सुनाई गई थी। ये भी एक कोरी कल्पना है और ये भी एक अफवाह ही है, क्योंकि उनको जो सज़ा सुनाई गई थी वो 7 अक्टूबर सन 1930 को सुनाई गई थी। 14 फरवरी का एक कनेक्शन है, लेकिन उसको कोई भी नहीं जानता है। तत्कालीन आर्य समाज के एक जो क्रांतिकारी नेता थे उस समय पर, महामना मदन मोहन मालवीय जी, जी हाँ, ये वही हैं जिन्होंने बीएचयू की स्थापना की थी। उन्होंने उस टाइम के जो अंग्रेजी हुकूमत के जो गवर्नर थे इरविन, उनके सामने एक अपील की थी और उन्होंने कहा था कि मानवता के आधार पर इन बच्चों को छोड़ना चाहिए, इनकी जो सज़ा है वो माफ़ कर देनी चाहिए। आपने एक बात देखी होगी, आजकल मानवता के आधार पर भी जो निर्भया थी, जो लड़की, उसके रेपिस्ट्स को बचाने की, माफ़ करने की डिमांड चल रही है। यहाँ तक कि इंदिरा जयसिंह ने तो ये भी कह दिया था कि उसकी माँ को ही, निर्भया की माँ को ही इन अपराधियों को माफ़ कर देना चाहिए। आपने देखा होगा कि सुप्रीम कोर्ट ने भी यहाँ तक कह दिया कि हम जीवन जीने की का जो अधिकार है वो प्रदान करते हैं, ना कि हम किसी का जीवन ले सकते हैं।
आप जब इन चीज़ों को देखते हैं, कोर्ट इस तरीके की जो बातें करता है जो कि एकदम इनको हम बचकानी नहीं, जिसको हम बकवास कह सकते हैं, उस समय पर आप ये सोचिए कि यही जुडिशरी सिस्टम उस टाइम पर भी था। उस टाइम पर 14 फरवरी के दिन ही 1931 में महामना मदन मोहन मालवीय जी ने भी ये बात उठाई थी, लेकिन उनको उनको जीने का अधिकार नहीं दे रहा था ये सिस्टम। आज वही सिस्टम कह रहा है कि हमको जीने का अधिकार देने का हक है, ना कि किसी की जान लेने का अधिकार है, भले ही वो किसी और की जान लेकर के आए हों। चौदह फरवरी का जो असली संबंध है इन तीनों क्रांतिकारियों के साथ में, उसको उसी रूप में जाने, ना कि अफवाहों के रूप में जाने। एक और अफवाह मेरे पास में एक का व्हाट्सएप कॉल आया था, कोई मुस्लिम था, तो उसने कहा कि देखिए अल्लाह कितने ज्ञानी हैं, मतलब अल्लाह का रहम करम मानिए, उन्होंने कितने पहले ही बताया था कि हमको सुअर का मांस नहीं खाना चाहिए, क्योंकि सुअर का मांस खाने से ही स्वाइन फ्लू फैलता है। तो मैंने उससे पूछा कि अगर अल्लाह जानते थे तो उन्होंने बर्ड फ्लू के बारे में क्यों नहीं बताया, क्योंकि आप लोग तो जो मुर्गा है, मुर्गियां हैं, वही सबसे ज़्यादा खाते हैं और उसी से ही बर्ड फ्लू फैलता है। तो उसका उसके पास में कोई आंसर नहीं था। कोरोना वायरस के बारे में उसने कहा कि जो पाँच वक्त के नमाजी थे वो सब लोग बच गए और चीन में तो लोगों ने पाँच वक्त की नमाज़ पढ़नी शुरू कर दी। जब मैंने उससे उस खबर मांगी तो वो उसने दी ही नहीं। यानी कि अफवाहें इस कदर फैलाई जा रही हैं जिससे कि एक तरीके से जो अंधविश्वासी लोग हैं वो इन चीज़ों में जल्दी से जल्दी आएँ। इस तरीके का कुछ हुआ नहीं है, ना ही कोरोना के विषय में, ना ही स्वाइन के विषय में, ना ही बर्ड फ्लू के विषय में। और भी बहुत सारी बीमारियां हैं। मैंने उससे एक और भी चीज़ कही कि स्वाइन फ्लू से आज तक कितने लोग मरे हैं, उसके पास में कोई आंकड़ा नहीं था। मैंने कहा कि बर्ड फ्लू से कितने लोग मरे हैं, उसके पास भले ही आंकड़ा हो लेकिन वो उसने नहीं बताया। इसके अलावा जो कोरोना वायरस है उसकी वजह से कितने लोग मरे हैं, पूरे विश्व के प्रत्येक विद्वान के पास में उसका आंकड़ा भी है, उसके सबूत भी हैं कि कितने लोग मारे जा चुके हैं। मुसलमानों की खुद की बात करें तो सीरिया आदि देशों में कितने सारे मुसलमान हैं जो एक दूसरे को ही मार डालते हैं, उस वायरस के बारे में तो कहीं नहीं बताया गया। तो इस तरीके की अफवाहों को फैला करके एक दूसरे के माइंड में इस तरीके के वायरस पैदा अगर कोई करता आपको मिले तो उसका तुरंत ही जवाब दिया करें। बहुत सारी ऐसी अफवाहें होती हैं जिनके ऊपर चमत्कार और अंधविश्वास में विश्वास करने वाले लोग बहुत जल्दी डाइवर्ट हो जाते हैं। अफवाह भले ही वो क्रांतिकारियों के विषय में हो, भगत सिंह जी के विषय में हो, चाहे वो कोरोना वायरस के विषय में हो, चाहे वो हिंदू देवी देवताओं के द्वारा या उनकी मूर्तियों के द्वारा होने वाले चमत्कारों के विषय में हो, अफवाह अफवाह है। अफवाह को किसी भी तरीके से एक्सेप्ट ना करें। अगर आपको ये जानकारियाँ अच्छी लगती हैं तो सत्य सनातन यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, अपने सभी साथियों में इन वीडियोस को शेयर किया करें। अगर आपके पास में भी इस तरीके की कोई जानकारी है तो हमको आप Satya Sanatan zero zero seven at the rate Gmail dot com पर भेज सकते हैं और हमारे आर्टिकल पढ़ने के लिए सत्य सनातन डॉट नेट पर आप जा सकते हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। सत्य सनातन वैदिक धर्म की जय। जय हिंद, वंदे मातरम।